स्वागत आप सबका सीए फाउंडेशन की लौकी पहली क्लास में मेरा नाम सीए रागव गोयल है और मेरे साथ आपके लौकी लेक्चर्स रहेंगे बिजनस लौ नाम से जो आपका ये सब्जेक्ट है दोस्तों उसके अंदर आप जितने भी चैप्टर्स पढ़ेंगे वो सारे चैप्टर्स कहीं न कहीं बिजनस और इंडस्ट्री से रिलेटेड है जब आप लौ पढ़ते हो तो दिल के अंदर आवाज उठती होगी कि हम वखालत करना तो नहीं शुरू कर दिया हमने कहीं हम वो सारे कानून तो नहीं पढ़ रहे जो लोग बाकी कॉर्सेस में पढ़ा करते हैं जब वो स्पेशलाइजेशन करते हैं लौ में ऐसा नहीं है दोस्तों बिजनस और इंडस्ट्री के रिक्वार्मेंट के हिसाब से कानूनों को चुन-चुन कर लौस को चुन-चुन कर आपके कॉर्स में रखा जाता है जब आपने चार्टर्ट अकाउंटेंसी शुरू करी होगी तो आपने शायद सोचा होगा कि हम अकाउंट्स पढ़ेंगे, फाइनेंस पढ़ेंगे और यह सच है उसके साथ-साथ आपको देश का कानून पता होना चाहिए जो बिजनस और इंडस्ट्री के ऊपर अपनीके बिल है भी अभी कई chapters होगे जो आप foundation में पढ़ेंगे कई chapters होगे जो आप intern में पढ़ेंगे और कई chapters होगे जो मेरे साथ आप final में पढ़ेंगे अलग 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 बटवारा इसी हिसाब से हुआ है कि कौनसी stage पर कौनसे loss की आपको पढ़ने की जरूरत है तो आज सबसे पहले दो मिनिट लगा कर course content देखते हैं और course content देखने के बाद अपना पहला chapter शुरू करते हैं तो सबसे पहले आईए course content से aware हो जाते हैं कि क्या-क्या चीज़ें अपने course में हमारे पास हैं सबसे पहले दोस्तों course content में ये जो chapters आपके सामने हैं इन chapters में आप देख रहे होंगे कि जो पहला chapter है वो red color से कर रखा है मैंने बाकी सारे black color से इसलिए हैं क्योंकि बाकी सारे chapters one by one हम पढ़ेंगे आज की हमारी जो पहली class है उसमें हम contract act 1872 शुरू करेंगे तो सबसे पहले वाला जो हमारा chapter है that is this contract act 1872 this will be our number one chapter obviously उसके बाद हम sale of goods पढ़ेंगे उसके बाद हम partnership लेकिन उसके बाद हम LLP ना पढ़कर पहले हम पढ़ेंगे companies act और उसके बाद end में हम पढ़ेंगे limited liability partnership act 2008 इन पाचो कानूनों में 1,2,3,4 के बाद मैंने 4 change क्यों करा वो आपको दीरे दीरे पता चल जाएगा आज का हमारा agenda serial order समझना नहीं है आज का हमारा agenda है chapter contract act 1872 की शुरूआत करना ठीक contract act 1872 शुरूआत करते समय हमें ये पता होना चाहिए कि contract act 1872 का कानून contract के उपर applicable होता है तो contract किसे कहते हैं कानून के अंदर के content क्या क्या है हमें as a CA student किन किन चीजों को पढ़ना है आई एक एक करके देखते हैं सबसे पहले दोस्तों जब आप contract act शुरू करोगे तो contract act शुरू करते समय आपको ये पता होना चाहिए कि जरूरी नहीं कि एक देश का एक कोई कानून हो वो पूरा का पूरा आपके course में available हो मतलब मेरा कहने का ये है अब आपके सामने जैसे ये contract act 1872 है तो contract act 1872 अगर आप reality में original कानून की जो book है उससे आप पढ़ोगे अपने CA foundation के study mat को हटा के तो आपको contract शुरूरा दिखेगा जिसकी शुरूरात अब हम कर रहे हैं उसके अंदर आप देख रहे होंगे कुल 6 units अपने course में हैं मतलब हमारे CA institute के द्वारा जो हमारा foundation का course बनाया गया उसमें contract act 1872 नाम से जो आप पढ़ना शुरू कर रहे हो उसके अंदर आप देखे ये 6 unit हमारे पास है 1, 2, 3, 4, 5, 6 तो क्यों इसके अलावा भी कुछचीजे होती है क्या contract act में कैसके अलावा भी content होते हैं contract act में जी हां दोस्तों सिरफ इतना ही contract act नहीं है contract act 1872 में जानते हैं आपको क्या पढ़ना है कि हमारे हिंदूस्तान में बनाय जाने वाले जितने भी contracts है अगर कोई व्यक्ति उस contract को fulfill ना करें, तो उसके खिलाफ कोई action होना चाहिए, उससे हमें damages, उससे हमें compensation लेना चाहिए, मेरा कहने का मतलब है कि contract act के अंतरगत, जितनी बाते हम पढ़ेंगे contract act से related, contract को regulate करने वाली, contract को नियम के अंदर बाधने वाली जो बाते हम पढ़ेंगे, वो सारी बातें, कई सारे headings में समाईए, लेकिन अपने CA foundation के course के अंदर, केवल और केवल ये 6 बातें अपने course में हैं, पहला nature of contract, अभी तो आप सिरफ नाम सुनोगे, आपको हो सकता है, सुनने के बाद ऐसा लगे कि नहीं, नाम सुनने से क्या है दोस्तों, पता तो होना चाहिए, कि अपने milestones कौन-कौन से हैं, contract नाम के chapter की जिसकी अब शुरुआत अभी करने जा रहे हैं, पहला nature of contract, consideration, other essential elements of a contract, performance of contract, breach of contract and its remedies, और contingent and quasi contract, ये 6 की 6 चीज़े अगर आप अपने register पर लिखना चाते हो, तो लिख सकते हो, बाकी book में तो आपके सामने आपने देखा होगा, वो लिखा हुआ ही होगा, त क्योंकि अब ही जब मैं unit शुरू करूँगा, तो बहुत कुछ लिखना पड़ेगा, आपको आप अपनी pen paper तयार रिखेगा, notebook तयार रिखेगा, उसके आउपर हम लिखते रहेंगे, I hope you got this point, कि total 6 units are there in the contract act 1872, कुल मिलाकर हमारे सामने 6 units हैं, जो हमें contract act 1872 के अंदर पढ़ क्या जा रहे हैं, हम जो पढ़ने जा रहे हैं, उसका relevance क्या है, मतलब कुछ idea सा लग जाना चाहिए आपको topic का, once you start this topic, right, so let's see, अब आपके सामने ही हाप पर है applicability, applicability का मतलब जानते हैं, applicability का मतलब है कि contract act 1872 नाम का जो chapter है, वो कब से लागू हुआ हमारे देश में, क्यों सुनने से हजीब ने लग रहा है आपको, कि आजादी से पहले से हमारे देश का एक कानून चल रहा है, और दूसरी बात, यहाँ पर लिखा है area of applicability, तो यह तो बड़ी जीव सी बात है कि हम देश का कानून पढ़ रहे हैं, और कानून पढ़ते पढ़ते हमें ये भी पढ़ेगा कि वो कहा लगेगा, अरे भई भारत का कानून है तो भारत पर लगेगा, ये पूछने का तो सवाल ही नहीं उठना चाहिए, दोस्तों कुछ समय पहले तक ऐसा होता था, आप जानते होंगे कि हिंदुस्तान में कोई भी कानून लगता था, तो जरूरी नहीं कि वो जम्मू और काश्मीर पर अपलाई होता था, अब तो जम्मू और काश्मीर का विशेश राज्य का दरजा खतम हो चुका, special status of जम्मू और काश्मीर has been withdrawn, but now, now the all laws of India are applicable to the entire territory of India, आज की तारीक में तो कानून सब जगा available है, सब जगा applicable है, लेकिन पहले ऐसा नहीं था, इस does not apply on जम्मू और काश्मीर, लेकिन फिलाल ऐसा है नहीं, तो इसलिए मैंने specially आपके सामने हेडिंग रखी के contract नाम का जो chapter आप पढ़ रहे हो, वो देश में कब से लागू हुआ, और contract नाम का कानून जो आप पढ़ रहे हो, वो भारत के हर हिससे पे लागू होता है या नह नहीं होता, ये दो बाते हम इसलिए पढ़ रहे हैं, क्योंकि जब आप एक्जाम देने जाओगे दोस्तों, तो इन पर छोटे-छोटे सवाल बन जाते हैं, contract किसे कहते हैं, contract कानून के अंतरगत कौन-कौन से rules हम पढ़ेंगे, वो सारी चीज़े हमारे पास हैं और वो हम ज अपलाई होता है, तो मैं एक-एक करके आपके साथ लिखता हूँ, आप भी लिखिएगा, प्लीस, आपको इस बात का खयाल रखना होगा, कि जो मैं लिखता चला जाओं, वो आप भी लिखते चले जाएं, मैं जैसे-जैसे लिखूंगा, वैसे-वैसे आपको भी साथ- देट, तो सबसे पहली चीज़ लेखिए, with effect from 1st September 1872, एक September 1872 से ये कानून हमारे भारत पर अपलाई होता है, दूसरी बात, later on, adopted by Indian Parliament, post-independence, आपको सोचकर ऐसा लग रहा होगा, जब आप 1872 की तरफ देख रहे होंगे, कि अंग्रेजों के द्वारा बनाया हुआ कानून, हम अपने निजी भारत के अंदर क्यों लगा रहे हैं, दोस्तों ऐसा होता नहीं, जब अंग्रेज सरकार थी, तो वो भी स्थी, तो सरकार न, उसने हमारे उपर Contract Act 1872 नाम का एक कानून लगाया, और अगर उस कानून में कोई कम ही नहीं है, अगर उस कानून की रेलेवेंस आज भी है, अगर उस कानून की रिक्वार्मेंट आज भी है, अगर उस कानून के अंदर का समान ऐसा है, जो आज भी हमारे लिए रेलेवेंट है, तो फिर भारत सरकार उसे कंटीनू करें, इसमे अक्सर changes नहीं आते, दोस्तों I repeat what I have said, Contract Act 1872 में अक्सर changes नहीं आया करते, अब आप सोची 1872 का अंग्रेजों का बनाया हो कानून, बाद में भारती संसद ने अपना लिया, Indian Parliament ने स्विकार कर लिया, तो उसका reason केवल और केवल यही है, कि उसकी relevance जितनी तब थी उतनी आज भी है, आपको chapter के नाम से इत बात का idea लग गया होगा, कि जब दो व्यापारी आपस में contract करते हैं, किसी बात को लेकर समझोते करते हैं, तो उस समझोते में हमें यह डर होता है, कि वो लोग उसको पूरा करेंगे या नहीं करेंगे, आप imagine करिए, कि contract लोग करने लगें, और सब लोग बिलकुल इमानदारी से सारे समझोते परफॉर्म करने लगें, तो ऐसे में तो कानून की कभी जरूरत पढ़ने नहीं नहीं वाली, अगर आप imagine करिए, कि हर आदमी अपनी जिम्मेदारियां पूरी तरीके से निभाने लगे, कहीं पर कोई भी non-compliance का case ही ना हो, तो दोस्तों ना कानून की आवशक्ता, ना पुलिस की, ना अदालत की, ना जेल की, इसका मतलब मेरा कहने का यह है, कि ऐसा होता तो है नहीं, यह तो एक दिवास वापने, it's a daydream, कि लोग अपनी जिम्मेदारियां हमेशा पूरी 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 निभाई देंगे, तो इमांदारी से समझाता पूरा करने की कोशिश करते हैं, लेकिन नहीं हो पाता, तो अब जब वो नहीं हो पाया, तो हम जज करेंगे, evaluate करेंगे, कि वो क्यों नहीं हो पाया, तो अगर वो intentional non-performance होगी, जानमूझ के किसी ने contract perform नहीं करा होगा, तो हम damages claim करेंगे, और इस कानून हमारे देश में apply है, applicable है, आईए, दूसरी चीज़ देखते हैं यहाँ पर, area of applicability, area of applicability में हमें क्या पढ़ना है, कि कानून कहां कहां पर apply होता है, क्या हिंदुस्तान में कोई ऐसी geographical territory है, जहां पर यह apply नहीं होता, अब खुशी के बात यह है, कि इस अखंड भारत म कोई ऐसी जगा नहीं, जहां पर contract act 1872 apply नहीं होता, हाँ जी सर, तो लिखिए, साथ साथ लिखेगा please, applies to the whole of India, applies to the whole of India, और जम्मू कश्मीर के बारे में हम क्या लिखेंगे, including या excluding, including, वैसे ही लिखने की कोई जरूरत नहीं है, जब आप whole of India लिख चुके हैं, तो including हो गया, लेकिन दोस्तों, क्योंकि यह ताजा-ताजा, नया-नया बदला है, इसलिए आपको याद रहना चाहिए, कि कहीं कोई किताब आप न देख लें, कहीं कोई पुरानी, आप literature न पढ़ने, कोई पुराना paragraph न पढ़ने, तो आपको पता रहना चाहिए, कि क्या लिखना है, यहां पर including, जम्मू एंड काश्मी, देखिए, अभी class इतिहास की नहीं है, तो हम सादा अंदर तो इतिहासिक बातों में जा रहे, लेकिन इतना तो आप सबको यादी होगा, कि जम्मू कश्मीर में पहले कई सारे कानून अपलाई नहीं होते थे, लेकिन अब वहां पर सारे कानून अपलाई होने लगे, और जम्मू कश्मीर मिला कर, पूरे भारत पर यह कानून अपलाई होने लगा, तो मुझे उम्मीद है आपको ये बात समझ आ गई, हमने यहाँ पर देखा कि Contract Act 1872 अपलाई कहां पर होता है, पूरे भारत पर, हमने यहाँ पर देखा कि Contract Act 1872 कब से अपलाई होता है, 1872 से, right, so this is done, आईए, अब आगे पढ़ते हैं, Contract Act 1872 के अंदर का जो structure है दोस्तों, वो अब यहाँ पर आपके सामने है, ये pages आपके पास भी होंगे, Contract Act 1872 के अंदर कितनी बाते हैं, Contract Act 1872 कितने हिस्सों में बटा है, Contract Act 1872 के अंदर हमें क्या-क्या पढ़ना है, वो इस समय आपके सामने है, मैं आपको याद दिला दूँ कि अभी तक मैंने आपको ये नहीं बताया, proper way में कि Contract किसे कहते हैं, सर चैप्टर की शुरुआत करोगे, तो थोड़ा से चैप्टर का idea तो ले लेना चाहिए, आप प्ली समझने की कोशिश करिए कि आप कोई चैप्टर पढ़ रहे हो, और चैप्टर के अंदर का structure और content नहीं sections है, section 1 से लेके 266 तक, लेकिन आपको एक बात बताओ, 266 sections CA foundation में नहीं है, CA foundation तो क्या, in fact इंडिया में भी बहुत सारे section डिलीट हो चुके, पूरे भारत में जब ये कानून की किताब आप खरीद होगे न, contract act पढ़ने के लिए, तो contract act में कई सारे provisions हैं ही नहीं, तो पहले अब ध्यान से देखिया यहाँ पर, heading में लिखा है, contract act section 1 से लेके 266 तक, प्लीज दीरे दीरे समझेगा, मैंने बताया आपको contract act 1372 में section 1 से लेकर 266 तक, एक से लेके 266 तक आपके सामने पूरा content है, अब आप यहाँ देखिए, उस उस पूरे contract act में जो अभी हम पढ़ने ज ठीक है, बहुत ध्यान से समझना, मैं आपको हिसाब बतारहूं, 266 sections में क्या आपने को पढ़ने और क्या आपने को नहीं पढ़ना, general principle section 1 से 75, और special contracts section 124 से 238, तो पहले तो इन दोनों का मतलब मैं आपको बताता हूं, general principle का मतलब है कि ऐसे principle, जो हर contract के उपर apply होते, अगर आ लोग mutual consent से समझोता करे, जबरदस्ती कोई समझोता ना करे, अगर आप कोई service बेच रहे हो या service खरीद रहे हो, तब भी mutual consent होना चाहिए, goods बेचो के तब भी mutual consent होना चाहिए, bank में account खुलवाओ के तब भी mutual consent होना चाहिए, दो companyya मर्ज होंगी, तब भी mutual consent होना चाहिए, तो के साथ भी contract कर लीजे, कुछ नियम तो ऐसे जरूर मिलेंगे आपको जो एक जैसे होते, तो जो common principle है, जो normal principle है, जो सामान्य principle है, जो एक जैसे principle है, जो सब जगा universally apply होने वाले principle है, contract से सम्मंदित, वो ये है, general principle, section 1 से लेकर section 75 तक, section किसे कहते हैं, clause किसे कहते हैं, वो law का general मेरा एक lecture है, वो आप ले लीजेगा, उसमें आपको ज़रूर समझाएगा, लेकिन फिलाल, आप इस समय फोकस करिए, कि जो दो हिस्से हैं, chapter के, उसमें जो पहला हिस्सा है, उसमें हमें क्या पढ़ाये जाएगा, वो principle, जो हर प्रकार के contract पर apply होते हैं, है न, अभी लिखते हैं इसके बारे में, और यह जो special contract है, chapter के अंदर, contract act के अंदर, कुछ ऐसे नियम भी बताए गए हैं, जो universal नहीं है, मैं उधारन देना चाहता हूँ आपको, कि मालीजे, bank loan लेते समय, bank loan लेने वाले को, loan इतनी असानी से मिला नहीं, तो bank वालों से उसने पूछा, कि भाई, क्य guarantee से related contract, guarantee से related principles, guarantee से related rules, यहाँ पर लिखे हैं, इसके अंदर आप पढ़ियेगा, मैं नाम पोल के सुना रहा हूँ, आपको, हो सकता है, आपको समझा है, हो सकता है, आपको ना समझा है, indemnity, guarantee, bailment, pledge, और agency, यह कुछ विशिष्ट प्रकार के समझाती है, जो in sections में समझाए गए जिनके उपर भी general वाले rule तो लगते ही है, लेकिन उनके अपने खास नियम भी है, I repeat, जो chapter अभी आप शुरू करने जा रहे हैं, उस contract act 1872 के अंदर दो बड़े हिस्से हैं, एक हिस्से के अंदर उन नियमों को पढ़ाया जाता है, जो नियम बहुत common है, हर प्रकार के contract के मैंने example बताया, free consent जैसे, कि भई अगर कोई दो लोग आपस में समझोता कर रहे हैं, वो किसी भी प्रकार का समझोता हो, आपस में free consent होनी तो जरूरी है, बिल्कुल उसी प्रकार से कुछ और principle भी है, बट वो universal नहीं है, जिनको हम special contract मानते हैं, कुछ ऐसे समझोते हैं, जो दोस्तों हर जगा नहीं पाए जाते हैं, जब जब पाए जाते हैं, तो कौन-कौन से rule लगेंगे वो यहां पर हैं, जैसे for example, indemnity, guarantee, bailment, pledge और agency, इनका मतलब अभी देरे-देरे आपको पता चलेगा, लेकिन मेरा सवाल आपसे यह है, जान से देखिएगा, पूरे के पूरे क से 238 है, मेरा सवाल यह है कि इसके आगे का हिस्सा क्या हुआ, भई यह section 75 तक यहां है, तो 76 से लेके 123 तक कहां गए, और दूसरा सवाल यह है कि यहां तो 238 तक लिखा है, तो 239 से लेके 266 तक कहां गए, you got my point, बहुत प्यार से सवाल समझिएगा, मैं आप लोगों के सामने एक प्रशन रख रहा हूँ, कि यदि contract act 1872 में 1 से लेके 266 तक sections हैं, पूरा कानून अगर हम ऐसा होल देखें, और मैंने आपके सामने जो दो column बना के दिखाए, उसमें एक में 1 से 75 तक लिखा है, और दूसरे में 124 से 238 तक तो सवाल उठता है, कि 76 से लेकर 123 तक कहां गया, और 238 के बाद 239 से लेकर 266 तक कहां गया, तो आप सोच रहे होंगे, शायद ये दोनों course में नहीं होंगे, भई हम CA foundation कहीं तो law पड़ रहे हैं, law के उपर PhD धोड़ी कर रहे हैं, law में कोई अलग से degree लेने धोड़ी आए हैं, आपका इस सवाल का जवाब मैं 2 मिनिट बात द लिए और यहाँ पर लिखना शुरू करिए जो मैं लिख रहा हूँ, देखिए, general principles, these are common rules, ये क्या हैं, ये common rules हैं, these are common rules, these are common rules applicable on, these are common rules applicable on, all types of contracts, all types of contracts, कैसा भी समझोता कर लो, ये वो नियम है, जो हमेशा लगे रहेंगे, दूसरा, these rules are universal in nature, for example, example की बात करें, for example, जैसे क्यार नियम, for example, free consent should be there in all contracts, और बहुत आसान बात है, कि भई हर contract में free consent होनी चाहिए, हर समझोते में free consent होनी चाहिए, हर agreement में free consent होनी चाहिए, इसमें क्या बुरा है, अगर आप सोचो के guarantee दे रहे हो, तो वहां तो होनी चाहिए, लेकिन goods खरीद रहे हो, तो वहां नहीं होनी चाहिए, ऐसा तो होता नहीं, कैसा भी प्रकार का contract हो, free consent होनी चाहिए, दो पार्टियां अपस में होनी चाहिए, बदले में consideration होना चाहिए, यह कुछ ऐसे नहीं हम यहां पर पढ़ाये जाएंगे इस वाले हिस्से में, जिसके अंदर यह बताया जाएगा, कि क्या क्या हर contract में available होना ही चाहिए, जनरल प्रिंसिपल, 75 sections है, टोटल, और यहां पर दोस्तों क्या है, अचाह अगर आपने यह ना लिखा हो, तो आपको पताने क्या करना है, वीडियो पॉस करनी है, और यह लिखते रहना है, यह जितने भी points हैं, वैसे तो कोशिश करिए, कि आप मेरे साथ साथी लिख लें, लेकिन अगर नहीं भी लिख पाए, तो बस आपके हाथ में सब कुछ है control पूरा, बस आपने रोका और लिखना शुरू कर दिया, आप ज़रा special contract देखते हैं, special contract में मैंने आपको क्या बताया, यह कुछ विशिष्ट प्रकार के समझोते हैं, जो हर रोज और हर जगा नहीं ह लेकिन यह जब भी होते हैं, तो कौन-कौन से रोल लगते हैं, वो यहाँ पर पढ़ाए जाते हैं, आईए ज़रा देखें, these are, these are specific contracts, these are specific, बिलकुल विशिष्ट, कुछ खास है यहाँ पर, these are specific contracts, which are governed by, यह governed by समझते हो ना, regulate होते हैं यह, which are governed by, separate rules, मतलब, यहाँ पर जो specific contracts हैं, जो विशिष्ट समझ होते हैं, जो अलग से कुछ खास contracts हैं, उनके लिए rules भी खास होते हैं, अलग होते हैं, तो कौन-कौन से ऐसे खास समझ होते हैं, जो यहाँ पर पढ़ाए जाएंगे, such contracts are, कौन-कौन से हैं, इंडेम्निटी, गैरेंटी, बेल्मेंट, प्लेज, और agency, यह जो 5 समझ होते हैं, आपने लिखे, सिर्फ यह 5 special contracts कहलाते हैं, बहुत ध्यान से देखेगा, मैं आपको क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ, इंडेम्निटी 1, गैरेंटी 2, बेल्मेंट 3, प्लेज 4, और agency 5, यह जो 5 समझ होते हैं दोस्तों, इनके उपर, जब यह 5 समझ होते बनाए जाएंगे, तो इनके उपर, यह जनरल रूल तो अपलाई होते ही होते हैं, लेकिन इसके साथ-साथ, जनरल वाले नियमों के साथ-साथ, कुछ विशिश्ट रूल भी होते हैं, जो यहाँ पर अपलाई होते हैं, कुछ खास नियम होते हैं, यह वो खास नियम, special contracts कहलाते हैं, राइट दोस्तों, अभी भी हमारे इस सवाल का जवाब नहीं मिला, के 1 से 75 यह हैं, और 124 से 238 तक यह हैं, बीच के और आगे के section कहां चले गए, अभी पक्का बताऊंगा ना मैं आ रहा हूँ उस बात पर, लेकिन मैं एक और खास बात आपको यहां बताना चाहता हूँ, कि आपको याद दिला दूं कि आप CA Foundation में हैं, तो CA Foundation में, यह वाला हि इसा कोर्स में नहीं है, हो, तो यह कब पढ़ेंगे हम, यह हम और आप मिलकर CA Intermediate में पढ़ेंगे, दोस्तों आपको मेरे साथ Foundation, Inter and Final और उसके बाद भी मिलते रहना, तीनों में मेरे साथ आपके subject law है, Foundation में सिरफ section 1 से लेकर 75 तक ही अपने कोर्स में है, मतलब हमारे मामले में हमें केवल और केवल general principles को ही समझना है, section 1 से लेकर 75 तक जो general principles हैं, उनका हमें foundation में अध्यन करना है, तो सरी इतना सरव हैं आपने स्पेशल वाले समझाने में क्यों लगाया दोस्तों मैंने आपको दो सड़के दिखाई और बताया कि एक पर चलना है और एक पर नहीं तो आपको रिलीफ मिला होगा अगर मैं आपको सिरफ ये बताता कि हमें केवल जनरल प्रिंसिपल पढ़ने तो पताया आपको क्या लगता हमें 75 सेक्शन पढ़ने इतने सारे रूल पढ़ने कैसे समझाएगा अब जब कि मैंने आपको बताया कि है तो 266 है तो 238 तक है तो दो बड़े बड़े हिस्से लेकिन पढ़ना केवल एक ही है तो देखकर आपको सुकून हुआ होगा वा भाई वा वेरी गोड फाउंडेशन में अच्छा है कि आदा है बाकी बचा हुआ तो हमें इंटरमीडियेट में पढ़ना है तो प्लीज मेरी बात ध्यान से दोबारा सुनिए मैंने क्या बताया कि चार्टर्ड अकाउंटेंसी के फाउंडेशन के अंदर जो चैप्टर्स आपके कोर्स में हैं उनके नाम क्या थे इन पांच में से जो पहला चैप्टर हमने पढ़ना शुरू करा वो कौन सा है कॉन्ट्रेक्ट एक्ट 1872 कब बना एक सितंबर 1872 को बना और इस कॉन्ट्रेक्ट की अप्लीकेबिलिटी कहां कहां पर है पूरे भारत के उपर है इस कॉन्ट्रेक्ट 1872 के अंदर कुल जो योन हमारे CA Foundation के कोर्स में Institute के Study Material में जो हिस्से दिये हुए वो कितने है कुल 6 योनिट्स है लेकिन उनमें पहली योनिट्स शुरू करने से पहले मैंने आपको कानून का structure बताने की कोशिश करी तो मैंने बताया कि जब कानून बनाया गया होगा 1872 के अंदर पहली बार तो उसमें कितने sections थे? 266 लेकिन आज की अगर स्थिती की बात करें तो contract में केवल दो हिस्से हैं 1 से 75 एक तरफ और 124 से 238 तक एक तरफ ये general principle है दोस्तो general principle और ये special contract बोले जाते हैं General principle का मतलब हमने क्या समझा? वो नियम जो हर प्रकार के समझोते के उपर अपलाई होते हैं कैसा भी contract कर लो किसी भी प्रकार का समझोता कर लो ये वाले नियम तो universal है हर जगा लगेंगे उधारन मैंने आपको दिया consideration होना चाहिए दो लोग होने चाहिए उन लोगों की free consent होन चाहिए उसी प्रकार दूसरा जो हमने topic पड़ा वो है special contract उस special contract के अंदर हमने क्या खास बात पड़ी? कि जो खास प्रकार के विशिष्ट प्रकार के specific हमारे कुछ contracts होते हैं जिनके नाम मैं नहीं हा लिखे indemnity, guarantee, bailment, pledge और agency इनका मतलब मत समझी अभी समय आएगा समझने का CA inter में हम समझेंगे इन पाँच प्रकार के समझोतों में जो general rule है वो तो apply होते ही होते हैं लेकिन उसके साथ साथ कुछ और इनके अपने नियम भी है जो apply होते हैं लेकिन खास बात हमें ये समझनी है कि हमारे CA foundation के course में सिर्फ और सिर्फ पहला वाला हिस्सा ही syllabus में है दूसरा वाला हमें course में नहीं पढ़ना तो मुझे उमीद है आपको अभी तक की बात बिलकुल clear हो गई होगी अब एक सवाल जो हम पिछली slide में छोड़कर आए थे एक सवाल जो हम पिछली slide में जवाब नहीं दे पाए उस सवाल को याद है न क्या था what happened to section 76 से 123 and 239 to 266 सवाल द्यान से समझिएगा सवाल हमारा ये है कि हमने 2 मिनिट पहले ही अभी पिछली slide में मैं आपको दुबारा दिखा देता हूँ पिछली slide ये थी जिसमें हमने 1 से लेकर 266 तक red color से देखा लेकिन बीच में कुछ section गायब थे तो वो कहां गायब हो गए उसको समझने के लिए आईए समझते हैं एक तो 76 से लेकर 123 तक गायब है और दूसरा 239 से लेकर 266 तक गायब है दो हिससे गायब है न तो वो समझने की कोशिश करते हुआ क्या दोस्तों बहुत प्यार से समझिएगा कि जब contract act 1872 बनाय गया पहली बार जब वो बनाया गया तो उसमें ये वाले जो sections थे 76 से लेकर 123 तक ये केवल और केवल sale purchase of goods के उपर अपलियाई होते थे मेरी बात समझेगा ध्यान से यूं समझे लिजे के एक आंगन का बटवारा हो गया और ये section अलग हटा कर एक नया कानून बना दिया गय मेरी बात ध्यान से समझेगे मैंने क्या कहा 1872 में जब contract नाम का chapter बनकर तयार हुआ 1872 में जब contract नाम का act बनकर तयार हुआ उस 1872 के अंदर ये वाले जो sections थे 76 से लेकर 123 तक इन sections के अंदर जो provisions थे वो किस से related थे? sale purchase of goods से तो सर क्या हुआ इन provisions का? क्या ये delete हो गए भारत से? इस chapter से तो delete हो गए? इस कानून से तो delete हो गए? 76 से 123 तक के section इस chapter से तो गायब कर दिये गए? लेकिन भारत में उनको नया सम्मान मिला क्या मतलब? उनको एक नए chapter के रूप में बना दिया गया एक नया कानून उस के अंदर से निकाल कर बना दिया गया. ध्यान से देखिएगा मैंने क्या कहा आप से? section 76 से लेकर 123 तक के provisions क्या कहते हैं? आई इसको लिखते हैं. 76 से 123 जो contract act के अंदर था, these provisions, these provisions were applicable on sale and purchase of goods exclusively. मतलब ये general principle थे ही नहीं. ये कुछ खास provision थे जो केवल sale और purchase of goods के ऊपर apply होते थे. these provisions were applicable on sale and purchase of goods exclusively. विशिष्ट रूप से उसी के ऊपर apply होते थे. तो इनका क्या करा गया? लेटर ओन, बाद में क्या हुआ इसके साथ? Later on, these provisions were deleted. Were deleted. Later on, these provisions were deleted from Contract Act 1872 and a new law was made और एक नया कानून बना दिया गया इनको लेकर और वो कानून का नाम क्या था? आपको खुशी होगी जानकर के वो भी आपके कोर्स में है Sale of Goods Act 1930 तो आप ध्यान से देखिए आपने क्या पढ़ा आपने एक ऐसी जानकारी इस समय हासल कर ली जो बहुत कीमती है ये कुछ सीक्रेट नहीं है जो आपको पता चल गया ये कुछ ऐसी मिस्टरी नहीं थी जो आपने राज जान ली आज पता चल गया आपको क्या हुआ इसके साथ लेकिन हाँ ये एक इंपोर्टेंट बात है जो आपने सीख ली के Contract Act 1872 जो अपना चैप्टर है उसके Section No.76 से लेकर 123 तक Section 76 से लेकर 123 तक जो provision केवल और केवल Sale of Goods के उपर अपलाई होते थे सिर्फ और सिर्फ Sale Purchase पर वो provision exclusively क्योंकि एक ही area में काम करते थे तो वो Contract Act के अंदर misfit हो रहे थे Contract Act के अंदर एक ऐसी चीज जो जनरल नहीं है Contract Act के अंदर एक ऐसी चीज जो यूनिवरसल नहीं है Contract Act के अंदर एक ऐसी चीज जो किसी खास जगा पर अपलाई होती है सरकार भोली हटा दो इसे अंग्रेश सरकार 1930 में तो वही थी तो 1930 में एक नया कानून बना दिया गया Sale of Goods Act 1930 तो दोस्तों जब नया कानून बन गया तो ये बीच के provision Contract Act से क्या कर दिये गए गायब Contract Act 1872 से ये provisions हटा दिये गए तो आपको पता चल गया कि आप अभी पिछली slide में क्या सीख रहे थे कि क्या हुआ 76 से लेकर 123 का तो ये तो आपको पता चल गया कि 76 से लेकर 123 का क्या हुआ अब आई ये आगे पढ़ते हैं कि 76 से 123 का क्या हुआ वो तो समझ आ गया अब हमें समझना है कि 238 के बाद 239 से लेकर 266 तक क्या हुआ ये दूसरा वाला हिस्सा था उसको देखना शुरू करते हैं येस 239 से 266 आप आइडिया लगा सकते हो कि क्या हुआ होगा जरूर कुछ ऐसा हुआ होगा जो यहाँ पर पहले से हो रखा था जी हां दोस्तों जैसे ये वाले प्रोवीजन जो किसी exclusive area पे लगते थे जिसका नाम था sale of goods वैसे ये वाले प्रोवीजन एक exclusive area पे लगते थे थे उसका नाम था partnership रूल्स यहाँ वाले प्रोवीजन 239 से 266 तक बिल्कुल वैसे हटा दिये गए जैसे के ये sale of goods वाले हटा दिये गए 1930 में पहला बटवारा हुआ भारत का नहीं माफ कीजेगा 1930 में पहला बटवारा हुआ किसका इस कानून का और contract नाम के कानून में से कुछ प्रोवीजन हटा कर कौन बना दिया गया sale of goods act 1930 उसी प्रकार इस कानून का दूसरा बटवारा हुआ 1932 में 1932 में इस contract नाम के chapter से एक और शाखा तूटी एक और हिस्सा अलग हुआ और वो क्या बन गया partnership act 1932 इसका मतलब यह हुआ के दो specific कानून दो विशिष्ट प्रिंसिपल दो बड़े नियम दो बड़े कानून पैदा हुए किस से contract act सही तो contract father figure हो गया contract mother law हो गया इन दोनों कानूनों का जिन में से एक sale of goods कहलाता है और दूसरा partnership act 1932 आईए देखते हैं इसके बारे में लिखना शुरू करते हैं जैसे हमने यहाँ पर लिखाता अब तो इतिहास हो गए न वर लिखते हैं इस प्रोवीजन्स वर मेरे साथ साथ लिखिएगा आप सब इस प्रोवीजन्स वर applicable on partnership partnership business मतलब partnership का rule क्या है partnership अगर बनानी है तो क्या होगा बंद करनी है तो क्या होगा admission of a partner का rule क्या है retirement of a partner का rule क्या है कोई partner मर गया तो कैसे हिसाब किताब होगा उन सब के नियम यहाँ पर लिखे हुए थे इनको भी अलग कर दिया गया एक दिन later on a separate law was made in the name of partnership act in the name of partnership act 1932 और यह जो main provision यहाँ पर थे वहाँ से वह डिलीट कर दिये गए तो हमें यह समझाया के हमारे contract act के दो बड़े इससे कहां गायब हो गए मैं एक बार फिर आपको ले जाना चाहता हूँ पुरानी वाली slide पर यहाँ पर one से लेके 266 का मैंने आपको हिसाब पूरा समझाया मैं आपको याद दिला देता हूँ एक बार यह हटा करके हाँ जी दोस्तो जो मुझे समझाना है वो जरा एक मिट ध्यान से देखिएगा जी यह जो one से लेके 266 था इसके चार हिस्से हो गए पहला हिस्सा one से लेके 75 तक जो अपने कोर्स में भी है और आज भी जिन्दा है इसका नाम क्या हो गया बताईए जनरल प्रिंसिपल्स करेक्ट दूसरा हिस्सा क्या है 76 से 123 इसका क्या हुआ यह से लग बुट्स के प्रोविजन थे और डिलीट करके अलग कानून बना दिया गया तो यह प्रोविजन डिलीट हो गए अब they are not present anymore उसके बाद क्या हुआ section 124 से 238 किसके प्रोविजन है special contracts के वो आज भी जिन्दा है लेकिन अपने course में नहीं है बहुत ध्यान से समझेए का contract act कर यह जो दूसरा हिस्सा था वो भारत से ही हटा दिया गया एक नया कानून convert कर दिया गया यह जो तीसरा हिस्सा है section 124 से 238 special contract यह इंडिया में जिन्दा है हमारे CA foundation के course में नहीं है इसको हम कहां पढ़ेंगे CA inter में उसके बाद 239 से 266 यह कौन से provision थे partnership वाले और आपको याद होगा इनका भी क्या कर दिया गया इसको भी यह से delete कर दिया गया और एक नया कानून 1932 में बन गया तो यह वाले provision भी delete हो चुके यह जो पहला बटवारा हुआ दोस्तों यह कब हुआ 1930 में और यह अगला वाला कब हुआ 1932 में बेको समझा गई बात बेको clear हो गया तो यह structure आपके सामने जिसके में हमें समझ आया कि चार हिस्से हैं दो chapter से delete हो चुके दो हिस्से बचे इसका मतलब contract का आधा हिस्सा हमें foundation में पढ़ना है और आधा हिस्सा enter में यह वाला तो CA foundation में हम अभी पढ़ रहे हैं और यह वाला हमें कहां पढ़ना है CA enter में बेको clear होगी जी बात अब इस chapter को contract act को general principle को दीरे-दीरे करके आगे बढ़ते हैं समझते हैं कि यह है क्या अब जबकि आपको यह पता चल चुका कि कौन-कौन से चार हिस्से हैं और एक हिस्सा आपको अपने CA foundation में पढ़ना है तो उसकी शुरुआत करना शुरू कर दें अब देखिए आपको सबसे पहले में दि questions भी आते हैं exam में आप उसको जब देखोगे पहला page institute की book का तो उसमें six units हैं तो हमने अपनी जो अपनी book है जो अपना study material है वो भी उसी हिसाब से organize करा ताकि parallel रहे तो मतलब मेरा कहने का है कि 75 sections अपने course में है एक से लेकर 75 तक provisions जो अपने course में उसको CA institute ने अपनी किताब मे कितने हिस्सों में बाटा six units में तो वो जो पहली unit हम पढ़ना शुरू कर रहे हैं वो आपके सामने यहां पर है unit one का overview आपके सामने इस unit में आपको पढ़ना है contract किसे कहते हैं contract के elements कौन कौन से होते हैं मतलब किन चीजों से मिलकर contract बनता है एक बार contract बन जाए तो valid और invalid कैसे पता चलेगा मतलब कैसे पता चलेगा कि कोई contract valid है और कोई contract invalid है तो topic का नाव होगा essentials of valid contract और तीसरा हिस्सा है types of contract कितने प्रकार के contract होते हैं यह आप उनको पहली overview पहली units में पढ़ना है element of contract में आपको मैंने क्या बताया कि कितनी अलग-अलग चीजों से मिलकर contract बनता है तो यहाँ पर यह लिखा है agreement, enforceability of law, फिर agreement कैसे बनता है, उसके दो पार्ट, फिर अलग-अलग sub-part तो यह आपको अभी नहीं समझाएगा यह तो वो है जो summary के रूप में मुझे आपको बाद में दिखाना चाहिए, कि देखो आपने ये पढ़ लिया, ये पढ़ लिया, ये पढ़ लिया, ये पढ़ लिया, लेकिन पता है आपको पहले मैं क्यों दिखाना चाहता हूँ, ताकि institute की book और हमारे पढ़ाई में जो similarity ह जो parallel nature है वो आपको समझा सके, आपको मैं याद दिला दूँ कि paper मैंने और आपने नहीं बनाना, paper बनाएगा institute of chartered accountants of India, उसने contract act को कितने हिस्सों में बाटा, छे हिस्सों में, उस छे हिस्सों में से पहली unit हम आपके साथ कर रहे हैं, और उस पहली unit का नाम है contract के basics, right, contract के basics म सबसे पहला topic क्या है कि contract किसे कहते हैं, वो valid और invalid कैसे तै होगा, और valid और invalid के बाद types of contract कितने हैं, तो आपके सामने सबसे पहला हिस्सा है what is contract, अब आपको मेरी बात दो मिनिट सुननी चाहिए, वैसे तो आप सुनी रहे हैं, contract किसे कहते हैं, दोस्तों अगर आप यहां आओ उसको पढ़ोगे, तो बड़ा structured language, बड़ा specific कुछ लिखा हुआ है, बड़े खास कुछ नियम लिखें, उनको तो हम पढ़ लेंगे, कोई बात नहीं, जो जो लिखा है वो देख लेंगे, लेकिन पता आपको, आपके दिल के अंदर से भी एक आवाज आ रही होगी, कि contract प्रॉमिस, contract मतलब समझौता, contract मतलब एक understanding, contract मतलब एक deal, यह आप सोचे बैठे होगे, तो आपने गलत नहीं सोचा, बिल्कुर ठीक है, लेकिन कानून की तो आदत है ना कुछ technicalities पैदा करने की, कानून के अंदर तो कुछ ना कुछ खास हो गई होगा, तो जो आप सोच रह होगे हर बात के लिए agreement है, अगर दो अलग-अलग कंपनिया एक दूसरे से sale purchase करें, तो वो भी contract है, भई दो अलग-अलग देश मिलकर के कोई research कर रहे हैं, तो वो एक agreement है, वो एक contract है, भई आप करपया समझेए कि आप bank में account खुलवा रहे हैं, वो भी a contract है, आपने coaching में admission ल अगा contract की contract दिखता है, तो कानून की भाशा में contract क्या होता है, हलका सब वो समझ लेते हैं, तो हमें reality पता चलेगी, फरक भी पता चलेगा, कि जो हम सोच रहे थे general, और ये जो लोग लिख रहे है, special, उसमें क्या फरक है, एक एक करके देखिएगा, the term contract is defined, under section 2H, ये जो 2H है, याद रखिएगा, अच्छी बात है याद रहनी चाहिए, भूल जाएं, तो कोई दुख मनाने की जरूरत नहीं, एक्जाम में गलत section number लिखने से अच्छा है कि आप section number ना लिखें, याद होना चाहिए, याद बढ़िया बात है आपके, लेकिन अगर न याद रहे तो चिंदा नहीं करनी है, और गलत बिलकुर नहीं लिखना है, ये section contract की definition बताता है, ये section हमें contract शब्द का मतलब सिखाता ह तो जब देखें, क्या मतलब है, an agreement, enforceable by law, is equal to contract, अगर इसको हिंदी में translate करूं में, तो ऐसा agreement, जो law के द्वारा क्या हो, enforceable, इसका मतलब, पहले हमें agreement बनाना पड़ेगा, उसमें enforceable by law ढूंडना होगा, और अगर ये दोनों मिल जाएंगे, तो क्या बन कर तयार होगा, contract, मतलब नहीं समझाया कुछ, मैं तो एक बात बता रहा हूं, कि अगर definition के टुकड़े करूं, आप देख रहें न, आलग-लग र पता हूंगा अभी, एक ऐसा agreement, जो law के द्वारा enforceable हो, enforceable का मतलब होता है, लागू करना, enforceable का मतलब होता है, जिसे अदालत में ले जाकर, आप judge सहाब से कह सके, judge सहाब देखो, राजू नहीं ये बोला था, कर नहीं ना, राजू, देखो judge सहाब, मैंने तो ये deal final करी थी, ये सामने वाली party fulfill नहीं कर रही, हर बात को, हर agreement को, हर समझोते को, हर वादे को, हर deal को, आप अदालत में नहीं ले जा सकते, please इस line को दुबारा देखिए, एक agreement, जो law के द्वारा enforceable हो, उसे contract कहते हैं, अभी तक तो हम सब को शायद ऐसा लग रहा था, कि agreement और contract एक ही चीज ह होते हैं, अभी तक हम सब को ऐसा लग रहा था, कि agreement और contract में कोई फरक ही नहीं, अभी तक हम सब को ऐसा लग रहा था, कि agreement भी वही चीज है, contract भी वही चीज है, लेकिन ऐसा है नहीं दोस्तो, agreement और contract में फरक क्या समझाया हमें, कि agreement तो है यह agreement, लेकिन अगर agreement को contract बनाना है, तो उसके अंदर क्या मिलाना पड़ेगा? Enforciable by law. इसका मतलब जानते हैं आप क्या हुआ? कि हर समझोता, हर समझोता, हर समझोता, हर समझोता, हर डील, contract नहीं हुआ करती. हम अगर agreement की हिंदी निकालें, तो भी हमें लगेगा समझोता. हम contract की हिंदी निकालें, तो भी हमें लगेगा समझोता. लेकिन दोनों में वही फरक है, जो पानी और जल में है. सुनाए ना, आपने हिंदी में पानी को जल भी कहते हैं. मतलब गंगा का पानी वो जल है, और वो टंकी में पानी आया, वो जल नहीं है, ऐसा कैसे हो गया? प्लीज मेरी बात समझने की कोशिश करिएगा, कि जितना पवित्र contract है, उतना पवित्र agreement जरूरी नहीं के हो. ये भी समझाता है, ये भी समझाता है, ये भी पानी है, ये भी पानी है. लेकिन इस agreement वाले पानी को हम पानी कह रहे हैं, लेकिन contract वाले पानी को हम पानी ना कैकर, जल नाम से बुलाते हैं. शायद कुछ खास होगा इसमें. और वो खास क्या है? Enforcible by law. दो लोगों ने आपस में समझोता करा कि भाई देख बात चुन ऐसे करेंगे ऐसे करेंगे ऐसे करेंगे और उन लोगों ने वैसे नहीं करा तो हमें एक दूसरे के खिलाब अदालत में केस करने का अगर अधिकार है तो उसे बोलेंगे enforceable by law और अगर नहीं है तो उसे बोलेंगे सिरफ agreement इसका मतलब जानते आप क्या हुआ कि समझोते जो हमारे जीवन में होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं समझोते जो हमारे जीवन में होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं दो एक वो जिनें अदालत के अंदर आप ले जा नहीं सकते पूरा हुआ तो ठीक, नहीं पूरा हुआ तो ठीक ये तो बस ऐसी है, घर की बाते, आंगन की बाते अंदर ये अंदर सुलझा लो और कुछ ऐसे समझे जो अगर पूरे नहीं हुए तो आप नयाया ले में, अदालत में, कोट में, दर्वाजा खट-खटा कर अदालत को बुला सकते हो, जगा सकते हो, कि ज़स्चाहाब माई लॉर्ड नयाय करे, गलत हो गया मेरे साथ, मैं आपको कुछ कहानी सुनाता हूँ, ध्यान से देखिएगा, इस समय स्क्रीन पर एक कह कहनी हमें आपको सुनाओंगा, और आपको समझ आ जाएगा कि कॉंट्रेट किसे कहते हैं, फादर प्रॉमिसेज हिस सन, पिता ने पुत्र को वादा करा, क्या वादा करा, तु पे हिम पॉकिट अलाउंस ओफ रुपीज फाइफ हंडरेड एवरी मन्त, फादर ने प्रॉमि पे मिलेंगे वाद भीवा, अगर वो दे देंगे, तो हमें डिसकस करने का मौकई कहा मिलेगा, पक्का ऐसा होगा आप जानते हैं, कि वो पास्चोर पे मिलेंगे के नहीं मिलेंगे, बिलकुन नहीं मिलने वाले आप देखिए, बठी रिफ्यूज इस टूपे, वाद में मन कर दिया, अरे अगर देई देते तो अपने कोर्स का टॉपिक कैसे बनता, प्लीज समझने की कोशिश करिये, क्लास के शुरुआत में मैंने आपको कुछ बताया, कि लोग अपने वादे, लोग अपनी जिम्मेदारी अगर पूरी कर दें, तो फाइदा ही क्या, हमारे लोग बात तो तब उठेकी जब लोग अपनी जिम्मेदारी से मुकर जाएं और पूरा ना करें, ये देखो आप, बटी रिफ्यूजस तू पे लेटर, दे सन केनोट, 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 रिकवर दा सेम इन कोर्ट अफ लोग, अदालत में जाकर बेटा ये मांग नहीं सकता, जश आप बताओ, बाओ जी ने वादा करा था, पौकेट मनी देने का 500 रुपे जासा, 500 रुपे नहीं दिये गए बाओ जी से, अदालत में जाकर बच्चा कहने लगा, जेल डाल दो बाओ जी को, मेरी पौकेट मनी नहीं दी बताओ, वादा करने के बाद वादा किलाफी कर दी साफ देखो, यह गलत हुआ, क्या यह बच्चा, अदालत जाकर ऐसा केस कर सकता है, नहीं कर सकता, इसका मतलब यह हुआ के बादा तो यहां भी है, जिम्मेधरी तो यहां भी है, समझ premises तो यहां भी था, सब कुछ यहां पर भी था, लेकिन क्या नहीं था, कानून के मंदर म यहाँ पर कोई legal relation create नहीं हो रहा इसलिए यह contract नहीं बन पाया सिरब वो वाले agreement contract बनेंगे जिनके अंदर कानून के मंदर में जाने की संभाव नहोगी सिरब वो समझोते जो अधालत का दर्वाजा खटखटा पाएंगे सिरब वो नहीं को contract कहा जाएगा प्लीज समझने की कोशिच करिए दो चोर आपस में चोरी करें मिलकर तो वो भी ये अगरिमेंट करते हैं आपस में कि भई तू चोरी करियो और मैं ध्यान रखूंगा और जो समान मिलेगा वो आपस में बाट लेंगे और उन दोनों में से एक आदमी धोका दे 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 दूसरे पार्टरनर को तो अदालत में जाकर एक चोर क्या कहेगा फिरे पार्टरनर ने मुझे धोका दे दिया जज साब मेरे साथ गलत हो गया जज पूछेगा कौन सा पार्टनर्शिप का बिजनेस था तुम्हारा तो वो क्या बताएगा चोर के जी चोरी करते थे हम मिल करके अरे आपका ऐसा समझोता जो दो लोगों के बीच में हुआ जिसे अदालत के सामने आप नहीं रख सकते बस तो वो अग्रीमेंट है समझोता है लेकिन वो क्या नहीं है कौन्ट्राक्ट में फिर आपको बता रहा हूँ अग्रीमेंट भी समझोता है लेकिन कौन्ट्राक्ट भी समझोता है अग्रीमेंट वो समझोता है जो सही है इसी लिए वो contract है agreement में क्या मिल जाए जो वो contract बन जाता है enforceability by law एक agreement जिसके अंदर ताकत हो अदालत मिले जाने की उसे contract कहा करते हैं आपको याद दिला दू के पिता ने बच्चे को वादा करा के वो pocket money देगा और नहीं दिया तो बच्चा अदालत में नहीं जा पाया तो वहाँ पर agreement तो था लेकिन enforceability by law नहीं थी इसलिए क्या नहीं बन पाया contract ध्यान से देखिए second situation a husband agreed to pay to his wife एक पती ने अपनी पतनी को वादा करा certain amount pay करने का as maintenance every month while he was abroad पती देव कहां पर है विदेश में इसलिए उन्होंने पतनी साहिबा को वादा करा कि भाई मैं आपको पैसे देता रहूँगा maintenance के जरूरत बर के जब तक मैं भारत नहीं आजाता तब तक आपका काम कही से चलेगा तो लो पैसे लेते रहना ठीक बादा हुआ आपका क्या दिल कर रहा है निभाया जाएगा या नहीं बिलकुल नहीं निभाया जाने वाला तभी कहानी हमारे सामने आईए देखो husband failed to pay the promised amount wife sued him for the recovery हालत देखो आप case कर दिया पतनी साहिबा ने पती देव पर तो क्या हो गया ये घर का आंगन का social समझोता ये घर का आंगन का निजी पारिवारिक वादा क्या दालत में जा सकता है नहीं जा सकता देखी आप यहाँ पर in this case wife could not recover as it was a social agreement क्योंकि ये केवल एक social agreement था और दालत में इसको नहीं ले जा सकते थे बस इसलिए इसे contract नहीं कह सकते मैं आपको ये याद दिला रहा हूँ कि आपने दो मिनिट पहले कुछ पढ़ा था कि contract की definition क्या थी contract की definition में आप पढ़ रहे थे an agreement enforceable by law और इसका मतलब आप पढ़ रहे थे agreement enforceable by law का कि हर agreement contract नहीं होता an agreement enforceable by law ही contract होता है तो please मेरी बाद समझीएगा मैं दوبारा आपको इसी वाली slide से समझाता हूँ agreement बनाना बड़ा आसान है कोई भी दो लोग आपस में एक दूसरे से वादा करते हैं वो हो गया agreement उसमें क्या है लेकिन हर agreement अभी आपने देखा अदालत में नहीं जाता चोर जाकर वकील साब से बात करके जजसाब को क्या समझवाएगा वो जजसाब से कहाँ का जजसाब हमारा बिजनिस चल रहा था partnership चल रही थी और partner ने मुझे धोका दे दिया वो कहेंगे क्या partnership चल रही थी वो कहेंगे चोरी की नहीं इसका मतलब यह हुआ कि दो लोग आपस में समझाता तो अच्छी चीज़ का भी कर सकते है बुरी चीज़ का भी कर सकते है सही का भी कर सकते है गलत का भी कर सकते है तो agreement तो बना लिया लेख पाल कोई होंगे लेख पाल जी उन्होंने वादा करा जी वादा क्या वादा करा उन्होंने कि मैं पांच लाख रुपे दूँगा किसे पांच लाख रुपे देंगे अपने बेटे को अगर C.A. का एक्जाम उसने पास कर लिया देखा डील बढ़ी आनी C.A. का एक्जाम पास करने पर पिता अपने बच्चे से गरा बिटा आप पांच लाख दूँगा आप पांच लाख तु बस पास हो जा ठीक बच्चा बिचारा मासूम पिता के वादे पर भरोसा करके वो पास हो गया देखो अपनी जिम्मेदारी निभाई पास हो गया आप अपनी जिम्मेदारी निभाई लाओ पैसे दो देखो रो रा बच्चा बच्चा बच्चारा मासूम दुखी में मेरा कहने का मतलब समझी है कॉन्ट्रैक्ट की डेफिनिशन जो आपने देखी न एन अग्रीमेंट एन फॉरसेविल बाई लो वो देखने से लगता एक लाइन की उसके अंदर पूरी दुनिया समाई हुई है दूर से समुंदर को देखो तो ऐसे लगता है आपने पानी एक जगाई खटा कर रखा है लेकिन आप अंदर जाईए तो आपको गहराई का अंदाजा होगा मेरी कहने का मतलब समझ ये के अग्रीमेंट एन फॉरसेविल बाई लो ऐसे एक छोटी सी लाइन दिखती है आपको ये समझना चाहिए के हर अग्रीमेंट कॉंट्रैक्ट नहीं बन जाता क्योंकि हर अग्रीमेंट अदालत नहीं जाता तो पहले तो दो शब्दों का मतलब समझो आप अग्रीमेंट किसे कहते हैं और एन फॉरसेविल बाई लो किसे कहते हैं वो agreement जो enforceable by law होगा उसे contract कहेंगे तो agreement शब्द का मतलब और enforceable by law का मतलब मिलकर हम लोग समझते हैं और फिर आपको आगे लेके चलूँगा मैं यह थी definition यहाँ पर एक चीज तो यह समझनी है what is agreement और दूसरी चीज यह समझनी है what is enforceable by law बस हमें ये दो चीज़े समझा जाएं तो मैं contract समझा जाएगा agreement क्या और कैसे और enforceability by law क्या और कैसे बस खास बात आपको जो याद रखनी है हमेशा कि हर agreement contract नहीं होता हर चमकती चीज सोना नहीं होता हर पानी को आप जल नहीं कहा करते यहां तक clear होगी बाद अब देखुआ agreement और enforceable by law मैं आसान और सामान शब्दों में लिख रहा हूँ आप भी मेरे साथ लिखिए अच्छे से समझा जाएगा agreement में लिखिए promise made to each other एक तो agreement का मतलब होता है promise दोनों तरफ से एक दूसरे के लिए promise हुआ made to each other का मतलब वह सेलर ने वादा करा के मैं समान भिजवाऊंगा बायर ने वादा करा के मैं पैसे दूँगा ना तो सेलर ने जिम्मेदारी पूरी करी अभी ना बायर ने जिम्मेदारी पूरी करी अभी सेलर और बायर दोनों ही लोगों ने अपनी अपनी जिम्मेदारी अभी पूरी ने करी दोनों ही लोगों ने केवल क्या करा वादा सेलर और बायर दोनों ने अभी सिर्फ क्या करा है प्रॉमिस तो आपस में एक डील हो गई कि हम दोनों अपनी अपनी जिम्मेदारी निभाएंगे या फिर प्रॉमिस इन कंसीडरेशन ओफ परफॉर्मेंस प्रॉमिस इन कंसीडरेशन ओफ परफॉर्मेंस यहाँ पर क्या मतलब है जो पहला वाला है दोस्तो टू साइड प्रॉमिस है टू साइड प्रॉमिस का मतलब दोनों तरफ वादा ही वादा है और यहाँ पर इसका मतलब क्या है वन साइड प्रॉमिस है लेकिन दोनों agreement है जानते हैं क्यों क्योंकि one side promise against consideration है दोनों में फरक समझे भई A ने B को वादा करा B ने A को वादा करा वो करा मैं पैसे दूँगा वो करा मैं समान दूँगा तो दोनों ने वादा करा ना एक ने दूसरे को लिए नभाया भी ना दूसरे ने पहले के लिए दोनों की जिम्मेदारी पूरी होनी अभी बाकी है तो वह यह case है टू side promise और यह one side इसलिए नहीं है कि आप कही दान दे रहे हो जा मैंने तुझे दान दिया सामने वाले से थोड़ी पूछना है दान देने से पहले यहां पर सामने वाले ने आपके लिए perform कर दिया आपने railway का ticket खरीदा तो आप तो अपनी जिम्मेदारी पूरी कर चुके train में ticket खरीदने की अब तो train वालों को जिम्मेदारी निभानी आपको ले जाने की आपने फ्लाइट का टिकेट खरीद कर अपनी जिम्मेदारी पूरी कर दी है जा कस्टमर अब as a service provider एरलाइन्स वालों की जिम्मेदारी है कि वो आपको एक जगा से दूसरी जगा लेकर जाएं इन दोनों में बड़ा फरक क्या है कि यहां भी promise है यहां भी promise है यहां promise के बड़ले क्या मिली promise और दूसरे में promise के बड़ले क्या मिला performance तो मतलब हमें बड़ले में कुछ चाहिए एक तरफ से चाहिए promise याद रखिएगा एक तरफ से क्या चाहिए promise याद रखिएगा जरूर एक तरफ से क्या होना चाहिए promise और बदले में हमें चाहिए कुछ अब वो जो बदले में कुछ आ रहा है वो चाहें वादा ही हो या बदले में कुछ और हो पहले वाले में वादे के बदले वादा और दूसरे में वादे के बदले कुछ और पहले वाले में प्रॉमिस के बदले प्रॉमिस और दूसरे वाले में promise के बदले कुछ और consideration सामने वाले ने हमारे लिए कुछ perform कर दिया तो हम मतले में promise कर रहे हैं एक तो agreement ये बड़ा easy है समझना दो लोग आपस में एक दूसरे के साथ मिलकर समझोता कर रहे है बात ख़तम enforceability by law का मतलब क्या था enforceability by law का मतलब है which can be taken to which can be taken to the court of justice जो अदालत में ले जाई जा सके न्यायाले में ले जाई जा सके which can be taken to the court of justice which can be presented before court to demand justice एक ही बात है दोनों लाइनों में कोई ऐसा मामला जिसे हम अदालत ले जा सके कोई ऐसी चीज जिसे अदालत ले जाकर हम न्याय मांग सके उसे बोलते है enforceability by law मैंने आपको भी तीन कहानिया बताई उन तीनों की तीनों कहानियों में आप अदालत नहीं जा सकते वहाँ promise था बदले में भी कुछ था बच्चे नमेहनत करके डिगरी हासिल करी वो शीय बना उसे पांच लाग नी देरे बाओ जी बताओ जबकि आपने वादा करा था वो पती जो विदेश में बैठा वादा कर रहा था कि मैं पतनी को पैसे दूँगा हिंदुस्तान में मेंटेनेंस के लिए उसने पैसे देने समना कर दिया आप imagine करिए कि उस पता ने जिसने पॉकेट मनी का वादा कर दिया उस मासूम बच्चे ने कितने सपने सजो लिए होंगे कि मैं पॉकेट मनी से क्या क्या करूंगा और वो सारे सपने उड़वा दिये पिता जी ने पैसे दिये ही नहीं क्योंकि वहाँ पर ये तो था प्रॉमिस था, बदले में कुछ था, जो है वो था, लेकिन ये नहीं था उन तीनों मेंसे किसी भी परिस्थिती को आप माननी अदालत के सामने नहीं लेकर जा सकते वो तीनों सिचुएशन ऐसी थी जिनको आप अदालत में नहीं ले जा सकते इसका मतलब क्या हुआ कि वो agreement तो बने लेकिन वो क्या नहीं बन पाए contract contract बनने के लिए इन दोनों चीज़ों की जरूरत होनी चाहिए agreement भी हो और enforceability by law भी हो यह जब तक दोनों चीज़े प्लस में नहीं होंगी तब तक contract create नहीं होने वाला अब आप समझिए यह वो है जो पहले से लिखा हुआ है आपको फरक बताऊं यही आपने भी खुद लिखा था यह वाला copy कर लिया न आपने नहीं कर रहा हो देखो तो वीडियो पोस्ट करके कर ले न यह वो है जो मैंने आपको खुद लिखकर अभी समझाया और अब यह वो है जो आप देख रहे हो लिखा हुआ तो आईए पढ़ते हैं थोड़ा सा structured language में थोड़ा सा कानून की भाशा में थोड़ा कानून के शब्दों में क्या लिखा है agreement को लेकर agreement को लेकर लिखा any या every promise हर वादा and every set of promises तो यही तुम्हें बता रहा था आपको every promise मतलब एक तरफ से वादा और एक तरफ से कुछ और और every set of promise मतलब इधर से भी promise उधर से भी promise आप याद करो यही लिखवाया था मैंने every promise and every set of promise पहले वाला two side है तो set of promise है और यह single side है तो यह promise है every promise and every set of promise जिससे एक दूसरे को क्या मिल जाए consideration every promise and every set of promise forming the consideration for each other is called agreement यह हम समझ चुके हैं sorry और यह दूसरा हिस्सा क्या है enforceability by law वाला के ऐसा समझोता जिसे अदालत के सामने पेश किया जा सके an agreement to become a contract must give rise to a legal obligation पहले से highlighted कर रखा है हमने एक ऐसा agreement जो किसी कानूनन जिम्मेदारी को जनम दे एक ऐसा agreement जिसकी जिम्मेदारी अगर पूरी नहीं करी तो अदालत का सामना आपको करना पड़ सकता है एक ऐसी जिम्मेदारी जो duty बन जाए कानून की नजरों में और अगर वो पूरी नहों तो बस जो अदालत करेगी वही होगा इसका मतलब दोस्तों यह है please समझने की कोशिश करिएगा कि contract बनाने के लिए contract बनाने के लिए दो बड़ी चीजों की जरूरत है एक agreement और एक enforceability by law contract बनाने के लिए जिन दो चीजों की जरूरत है उसमें पहली चीज़े एक agreement दो लोगों का करा हुआ आपस में समझाता और वो समझाता अगर कानूनन जिम्मेदारी को जनम दे तो वो contract हो जाता है agreement एक साधारन पानी है और contract एक अच्छा जल है इस बात को समझने के लिए आपको याद होगा कि मैंने आपको ये तीन कहानियों से रूबरू करवाया ये तीनों कहानिया जब मैं आपको बता रहा था तो आपको अच्छे से ये समझ आ गया कि इन तीनों कहानियों में कुछ ऐसा था जिसकी वज़ा से हम अदालत नहीं जा पा रहे थे तो हमें ये बात क्लियर हो गई कि हर समझोता अदालत में नहीं जाता तो हमें ये समझ जाना चाहिए कि जो समझोता अदालत में नहीं जाता वो वहीं रह जाता है कहां अग्रीमेंट की स्टेज पर और जो अदालत जा सकता है वो बनकर निखर कर उभर कर सामने आता है और उसका नाम क्या है? Contract तो अब हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हम agreement और contract का अंतर थोड़ा सा तो समझ चुके और पूरा समझ जाते हैं वैसे मैं आपको बता चुका हूँ कोई भी दो लोगों का आफस में कर रहुआ वादा आगरीमेंट तो है बस उसमें enforceability by law जोड़ दें तो वो क्या बन जाता है? Contract, right? देखिए पहले agreement में लिखते हैं Every promise or set of promises along with consideration बदले में कुछ मिलना चाहिए along with consideration is called agreement मतलब ये हिस्सा plus ये consideration अगर मिल जाए तो क्या बन जाता है? Agreement और बस वही agreement अगर enforceable by law हो तो वो क्या बन जाता है? Contract अब देखो आप only those agreements which can be taken to the court are called contracts केवल वो वाले agreement जो कोड ले जाए जा सकते हैं उन्हें contract कहते हैं इसका मतलब ये हुआ कि वो एक step आगे है वो step ahead है वो advanced है वो सही है तभी वो contract है क्योंकि जो अदालत जाएगा वो सही होगा और ये अदालत हो सकता है जाए हो सकता है ना जाए अब ये जो आपने समझा आईए उसको थोड़ा सा दूसरी language में समझते हैं ये वो table है जो गहराई में detail में आपको समझाएगी कि agreement और contract में क्या फरक है खास बात ये है कि यहाँ पर वही सब कुछ लिखा है जो हम पहले से जानते हैं यहाँ पर वही सब कुछ लिखा है जो हमने अभी तक सीखा आईए एक एक करके इसको पढ़ते हैं पहला अंतर देखते हैं meaning का और वो meaning जो आपको अच्छे से याद होगा meaning देखिए क्या है हर promise और set of promise plus consideration याद है न यह जो offer और acceptance है यह अभी मैं चाहता हूँ कि आप ना देखें क्योंकि अभी आपको यह पढ़ना है कि agreement कैसे बना और agreement बना promise से तो actual में offer और acceptance promise की definition है promise कैसे बना वो आपको जब बताया जाएगा तब हम पढ़ेंगे offer और acceptance और contract में हमने देखा agreement में अगर legal enforceability जड़ जाए तो वो contract बन जाता है या आप अंतर पढ़ चुके है दूसरा agreement एक wider term है क्योंकि उसमें legal illegal सही, गलत, अच्छे, बुरे, बड़े, छोटे हर प्रकार के समझोते हैं included है बही, court में जास पाएंगे वो वाले भी agreement है और court में जो नहीं जा पाएंगे वो वाले भी agreement है social भी agreement है और legal भी agreement है valid भी agreement है, invalid भी agreement है लेकिन जो कानून की नजरों में ठीक है केवल वही क्या बनते हैं contract ये देखो आप ये narrow है क्योंकि केवल legal enforceable वाले समझोते ही contract कहलाते हैं यहाँ पर जरूरी नहीं के कोई legal obligation जिन्दा हो, पैदा हो, बने, सामने आए agreement में अभी आपने बताएं social वाले भी agreements होते हैं अभी आपने सीखा लेकिन यहाँ पर legal obligation होना जरूरी है contract के अंदर कानूनन जिम्मेदारी उत्पन होती है यहाँ पर देखिए हर agreement contract नहीं बन सकता तीसरे माले पर कोई हो third floor पर कोई हो तो जरूरी थोड़ी यह fourth पर जाएगा पहले agreement बना तो जरूरी थोड़ी और आगे बड़ा लेकिन जो contract बना होगा जो सबसे आगे बड़ा होगा contract जो बना होगा वो agreement तो बनने के बाद ही आया होगा याद करिए रूल क्या है agreement प्लस enforceability by law is equal to contract तो यह सोचिए कि जो contract बन गया वो पहले agreement तो रहा ही होगा तो हर contract agreement होता है हर contract agreement होता है लेकिन हर agreement contract नहीं होता क्योंकि जो आज यहां पर है हो सकता है उसमें enforceability आप आए नाप आए इसी बात के उपर अगर question आपसे पुछा जाए यह देखिए एक question है all contracts are agreement इतना हिस्सा तो true है लेकिन all agreements are not contract यह वाला हिस्सा भी true है सारे agreement contract नहीं बन सकते क्योंकि हो सकता है agreement enforceable हो हो सकता है ना हो अगर वो enforceable होगा तो वो contract बनेगा और अगर वो enforceable नहीं होगा तो वो contract नहीं बनेगा राइट तो आपको अगर यही question exam में पूछा जाए तो इस प्रकार से answer नहीं लिखना इतना बड़ा मैंने क्या करा दोस्तों यह वो है page जो आपकी book में भी होगा यह वो line है जो आपकी book में भी लिखी होंगी यहाँ पर वही समझाया गया है जो मैं अभी आपको समझा रहा हूँ यहाँ पर यह बताया जा रहा है कि अगर agreement होता है दो लोगों के बीच में और enforceable नहीं है तो वो contract नहीं है लेकिन अगर वो contract होगा तो वो enforceable जरूर होगा तो जो आपने अभी सवाल देखा जो आपने भी बाते सुनी अगर उसको आप describe करो तो थोड़ा सा ऐसे आप describe कर सकते है पता है दोस्तों होता ही है कि जब हम समझ रहे होते हैं topic तो समझ आ जाता है flow chart से समझ आ जाता है diagram से समझ आ जाता है उन छोड़ोड़ी बातों से जो हम सीखते हैं लिकिन अगर exam में five marks का question आए वही वाला जो मैंने अभी आपको बताया तो थोड़ा सा यह इस प्रकार से आप लिख सकने है वैसे लिखना कैसे है question का answer को present कैसे करना है मैं समझाऊंगा वो समय आएगा अभी समझने का अभी तो फिलाल आपको यह समझना है कि आपका जो agreement और contract का difference था वो difference समझने के बाद हमें यह पता चला कि पहली CD agreement है पहली CD contract नहीं है agreement बनने के बाद अगर वो कानूनन अदालत में जा सकने वाले चीज होगी तब वो contract बनेगी वरना वो agreement बन करी रह जाएगी तो जो उपर पहुचा जो contract बना जो आगे बढ़ा वो agreement से होकर गुजरा होगा तो हर contract एक दिन agreement था लेकिन agreement जो अभी पीछे है जरूर ही नहीं के वो आगे बढ़ कर contract बने तो इसलिए यह वाली कहावत यहाँ पर लिखी है जो आप जानते हैं के true है all contracts are agreement but all agreements are not contracts right clear होई बात अब देखो तो हमें पता चल गया के agreement और contract यह दो शब्द थे अब हम agreement के उपर PhD करेंगे और enforceability by law के उपर PhD करेंगे agreement की detail पढ़ेंगे और enforceability by law की detail पढ़ेंगे मैं agreement की definition वैसे आपको बता चुका हूँ लेकिन एक आखरी बार बहुत आराम से धीरे धीरे देख लीजे के agreement किसे कहते हैं what is agreement the term agreement given in section 2E of the actors defined as every promise याद है हर वादा and every set of promises दोनों तरफ से वादों का set forming the consideration for each other और वो एक दूसरे को क्या दे रहे हूँ concederation तो उसे हम क्या बोलते है agreement तो पता इससे निकल कर क्या आती है बात इससे हमें समझ क्या आती है बात कि हम agreement समझ चुके हम contract समझ चुके हम हमें समझना चाहिए कि promise क्या होता है promise क्योंकि आपको याद दिलाओं बहुत ध्यान से समझिएगा कि सारा जगड़ा जिम्मेदारी का है सारा जगड़ा responsibility का है सारा जगड़ा duty का है और वो कैसे पैदा हो रही agreement से और agreement कैसे पैदा हो रहा है promise से तो एक बार देख लीजे promise किसे कहते हैं ये देखिया what is promise when the person to whom the proposal is made किसी ने किसी को proposal करा किसी ने किसी को offer करा किसी ने किसी के सामने प्रस्ताव रखा और सामने वाले ने अपनी assent दे दी सामने वाले ने अपनी हाथ कर दी अभी हम दुबारा लोटेंगे एक मिनिट इस पर में जो कुछ बताना है आपको proposal when accepted becomes a promise ये देखिया proposal when accepted becomes a promise जब offer क्या हो जाता है accept तो वो क्या बन जाता है promise अभी मैं आपको असल में बताना ये चाहता हूँ कि सीडी दर सीडी step by step कहानी आगे बड़ी कैसे पढ़ना शुरू करा था हमने contract और उस contract को समझने के लिए इस समय जो आपके सामने यहाँ पर खाली लाईने हैं वो actually steps हैं कि contract कैसे बनता है अगर आपने इस समय मेरे साथ ये समझ लिए तो आपको सब कुछ clear हो जाएगा आप देखिएगा step one सबसे पहले कोई किसी को करता है offer फिर offer करने के बाद सामने वाला हमें क्या देता है acceptance तो अगर offer accept हो जाए तो वो क्या बन जाता है promise फिर अगर promise दोनों तरफ से हो मतलब promise के बदले क्या मिले हमें consideration तो वो क्या कहलाता है agreement और agreement अगर enforceable by law हो तो वो क्या बनता है contract यही वो खेल है दोस्तों आप ध्यान से देखिए offer में acceptance जोड़ा तो promise promise में consideration जोड़ा तो agreement agreement में enforceability जोड़ी तो contract यह खेल है तो जानते हो आपको क्या समझाया कि हमें पढ़ने offer के rule फिर हमें पढ़ने acceptance के rule इनसे बनेगा promise फिर हमें पढ़ना है consideration के rule क्योंकि यह जोड़के बनेगा agreement और फिर हमें पढ़ना है enforceability बालओ क्योंकि यह जोड़के बनेगा contract दोस्तों आपको मैं बार बार याद दिला दूँ कि एक तो आप see foundation में और दूसरा यह पहली class है आपकी तो आप चो यह chapter पढ़ रहे हो उसके अंदर यह index पैदा हो गया हम समझना शुरू कर रहे थे contract किसे कहते हैं और हमारे सामने तो कही सारे शब्द आगे समझने के लिए तो यही तो खेल है कि जब आपने contract शब्द का operation करना शुरू करा तो उसमें निकला agreement और enforceability agreement के टुकडे करें तो निकला promise और consideration promise के टुकडे करें तो निकला offer और acceptance तो यह offer यह acceptance यह consideration यह enforceability इन सभी चीजों के rule जब आप पढ़ेंगे तो आपका contract chapter पूरा हो जाएगा जो आपने अभी लिखा एक तो आप इसको लिख लिजेगा मेरे साथ साथ लिख जरूर लिजेगा प्लीज आप भूलना नहीं यह पहले से छपा हुआ भी है यह देखिया offer यहां से शुरू होती है कहानी उसमें acceptance मिलती है तो promise बनता है उसमें consideration मिलता है तो agreement बनता है और agreement में enforceability by law मिलती है तो contract बनता है I hope that solves the purpose of understanding the chapter right clear हुआ है आपको आईए अगे बढ़ते हैं हलो बच्चों कैसे आप क्या हाल चल आपके पहले तो आगे बढ़ने के पहले आप सबसे request है कि जो content आप देख रहे हैं हमारे channel पे इस content को आप बाकी जितने भी आपके friends से दोस्ते हैं उनके बिच में आप फैलाए बहुत महत्त होती है मेरी और मेरी team की एक एक content को design करने के लिए आपके लिए हमारे CA बच्चों के लिए आपका हर एक chapter का one shot revision, quick revision marathon आपके जितने भी content है उसको उपर में काम करना, हमारी paid classes के अंदर में एक-एक content को उपर में work करना, बहुत महेंद करते हैं हम लोग, और एक ही ultimate target होता है कि हमारे बच्चे यानि कि आप अपने ultimate goal को achieve करें that is chartered accountant degree बढ़े बच्चों, पहले मैं और मेरी पूरी team, Delhi के एक area में हम लोग इसको CA की classes provide किया करते थे लेकिन फिर हमने decide कि क्यों ना अपनी quality education को पूरे all over India में फैला जाए at very reasonable cost, repeat कर रहा हूँ very reasonable cost, believe कीजे हमने इस success को बहुत हद तक पाया है मेरे बच्चे पूरे all over India में हजारों बच्चे जो CA course को opt किये वे, वो हमारे साथ study कर रहे हैं और बहुत हद तक अपने आपको आगे बढ़ा है मेरे प्यारे बच्चों, कुछ review पूरे all over India से हमारे पास CA बच्चों के आए हमारी classes को लेकर मैं चाहता हूं कि वो आपसे शेयर करूँ अप प्लीज एक बार उसको देखें Hello everyone, this is Pari Maishwari and I'm a CA Foundation student Hello, my name is Vanshika and I'm doing CA Intermediate right now Hello friends, myself Prashant Dikshir I took coachings from COC Education I took my account tuition from Santosh sir Sir, you know accounts legend, you can see it on YouTube Thanks to Rahul Bhutani sir, he's my maths teacher and maths is very difficult but now I don't think like that Economics, we need to learn how difficult and difficult concepts are quite easy to explain I take my business law classes from CA Raghav Gul sir He is just amazing All the teachers clear our concept very nicely and they guide us in each and every step Monday to Saturday, you have a doubt session which you have a doctor's calling through and you can keep your doubts boost and you have teachers available which you have a doubt personally solve The most important thing about COC is that COC provides us very easy books to study Thanks to COC, my concepts are pretty clear My doubts get clear right away and I'm even able to score a good marks Thank you Thanks to COC, you know, my journey has been very easy for me Thank you Thank you so much And video ko like, subscribe, and subscribe, and all the best All the best, all the best Thank you Thank you Thank you Thank you